नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने जा रहे हैं MEP के एक नए चैप्टर के बारे में जिसका नाम है fire fighting. अभी तक आपने MEP Services पर जितनी भी वीडियो देखी हैं वो या तो इलेक्ट्रिकल के बारे में है या plumbing के बारे में है या एयर कंडीशनिंग के बारे में है। तो इसी कड़ी में आज हम fire fighting से शुरुआत करने जा रहे हैं। पहली वीडियो fire fighting की डाल रहे हैं जिसमें आपको बताएंगे fire fighting होता क्या है, उसे बिल्डिंग में कैसे यूज करते हैं और उसके मेन कंपोनेंट क्या होते हैं। दोस्तों आपको याद दिला दूं कि हमने plumbing से रिलेटेड एक पूरी की पूरी सीरीज अपने चैनल पर स्टार्ट की हुई है जिसमें water tank में sleeve कैसे लगाएं, plumbing plant room setup कैसे करें, plumbing plant room में क्या-क्या यूज होता है, मतलब कि पूरी की पूरी ही plumbing की वीडियोस हैं जो भी MEP में काम आती हैं। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके plumbing की वीडियो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे fire fighting के बारे में। जैसा कि इसके नाम से ही पता लग रहा है कि fire fighting का मतलब है फायर से फाइट करना। होता क्या है कि कंस्ट्रक्शन की फील्ड में ऐसी बिल्डिंग्स बनती हैं जहां पर बहुत सारे लोगों की गैदरिंग होती है। आप कोई भी रेजिडेंशियल बिल्डिंग बनाएं, कोई भी कमर्शियल बिल्डिंग बनाएं या इंडस्ट्रियल बिल्डिंग बनाएं, वहां पर लोगों का जुड़ना तो तय ही है। तो गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे नॉर्म्स बनाए हुए हैं कि जहां पर भी लोगों की गैदरिंग हो, कोई भी सिनेमा हॉल, कोई हॉस्पिटल या कोई रेजिडेंशियल टावर, वहाँ पर आपको आग से बचाव के काम या कह लीजिए fire fighting वर्क कराने ही होंगे। तो दोस्तों जो फायर सिक्योरिटी सर्विसेज होती हैं वो दो टाइप की होती हैं। पहला तो होता है फायर अलार्म सिस्टम और दूसरा होता है fire fighting system. Fire alarm system का मतलब है कि वो आपको अलार्म देगा कि आपकी बिल्डिंग में किस जगह पर आग लगी हुई है। Fire fighting system का मतलब है कि वो आपको आग से बचाएगा। तो fire fighting कई टाइप की होती है, जैसा हमारा ड्राई राइजर सिस्टम हो गया, wet riser system हो गया, लेकिन मोस्टली बिल्डिंग में wet riser fire fighting का ही यूज़ किया जाता है, जिसमें यूज़ होते हैं sprinkler, fire hydrant, landing wall, water curtain, nozzle, ये सब। तो इन सब की डिटेल आपको बताऊंगा एक मोटी सी SLD के माध्यम से। उस बेसिक SLD को आप समझिए तो आपको fire fighting से इंट्रोडक्शन मिल जाएगा। उसके बाद हम आपको डिटेल में वन बाय वन सारी वीडियोस लेकर आएंगे, fire fighting plant room के बारे में, sprinkler के बारे में, उसकी डिजाइनिंग के बारे में, एरिया के बारे में, सारी कंसिडरेशन जो भी fire fighting में होती है वो इस सीरीज में हम आपके लिए लेकर आने वाले हैं। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, क्योंकि MEP से रिलेटेड सारी चीज़ें आपको यहाँ एक एक करके मिल जाएगी। दोस्तों wet riser system को तीन तरीके की कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला है हमारा sprinkler सिस्टम, दूसरा hydrant system और तीसरा water curtain system. आज इन तीनों को ही एक एक करके आपको बेसिक से समझाऊंगा और बताऊंगा कि कैसे बिल्डिंग में इनका यूज होता है और कहां-कहां पर ये लगाए जाते हैं।
दोस्तों, जो हमारा sprinkler system होता है उसमें छोटे-छोटे स्प्रिंकलर लगे होते हैं। स्प्रिंकलर का काम होता है किसी भी एरिया में लगी आग को डिटेक्ट करना और उस आग को डिटेक्ट करके वहाँ पर पानी की स्प्रिंकलिंग करना। या आप ये कह लीजिए कि जैसे ही किसी एरिया में आग लगती है और टेम्परेचर 68 डिग्री, 58 डिग्री जो भी हमारे स्प्रिंकलर की रेटिंग है उस तक पहुंचता है तो स्प्रिंकलर फट जाता है और उस एरिया में पानी को बिखेरना शुरू कर देता है। दूसरा है हमारा water curtain system. दोस्तों, water curtain system हमारा वाटर का कर्टेन बनाने का काम आता है। जैसे ही किसी भी एरिया में आग लगती है तो हम उसको जोन में डिवाइड करके रखते हैं, zone one, zone two, zone three, zone four. अगर जोन वन में आग लगी है तो वो आग जोन टू में ना पहुंचे, इसके लिए water curtain system लगाया जाता है। Water curtain system क्या करता है कि पूरी की पूरी कर्टेन बना देता है दो जोन के बीच में, या कह लीजिए कि वाटर का, पानी का एक झरना बना देता है दो जोन के बीच में, और हमारी आग एक जोन से दूसरे जोन में ट्रेवल नहीं कर पाती। तीसरा होता है हमारा hydrant system. Hydrant system वहाँ पर यूज होता है जहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जब आग बहुत ही ज़्यादा विध्वंसक रूप ले लेती है तो वो हमारे स्प्रिंकलर से नहीं बुझती। फिर हमें मैनुअली जाकर बड़े-बड़े पाइप के माध्यम से, लैंडिंग वॉल के माध्यम से वहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी बिखेरना पड़ता है और उस पानी से वो सप्रेस होती है, उसको बोलते हैं hydrant system. तो किसी भी बिल्डिंग में जब हम fire fighting करने जाते हैं तो वहाँ पर sprinkler, water curtain और हाइड्रेंट तीनों ही टाइप के सिस्टम लगाए जाते हैं और तीनों ही टाइप के सिस्टम का यूज़ होता है। अब मैं आपको एक एक करके डायग्राम के माध्यम से समझाऊंगा कि इनको हम कैसे कैसे यूज़ में लेते हैं और क्या-क्या इनका काम होता है। तो दोस्तों आइए fire fighting system को डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। Fire fighting system में सबसे पहले होता है water tank. जितना भी पानी fire fighting में यूज़ होता है वो सारा का सारा इस टैंक में इकट्ठा होकर रहता है। इस टैंक के बाद जुड़े होते हैं हमारे कुछ पंप। जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में आपको बताया कि wet riser जो हमारा सिस्टम होता है उसमें तीन टाइप के पंप होते हैं, या कह लीजिए कि तीन टाइप से उसमें fire fighting की जाती है। पहला होता है hydrant system, जिसके लिए लगा होता है हाइड्रेंट पंप। दूसरा होता है कर्टेन सिस्टम, जिसके लिए लगा होता है कर्टेन पंप। और तीसरा होता है हमारा sprinkler system, जिसके लिए लगा होता है स्प्रिंकलर पंप। ये तीनों के तीनों पंप ही water tank से हेडर के थ्रू जुड़े रहते हैं और इन तीनों से तीन अलग-अलग पाइपलाइन उस एरिया में पहुंचती है जिस एरिया को हमें फायर से बचाना होता है। बिल्डिंग में मोस्टली ये बिल्डिंग के बेसमेंट होते हैं या बिल्डिंग का एक्सटर्नल एरिया होता है या बिल्डिंग के फ्लोर होते हैं। वहाँ पर हमारे इन तीनों पंप से तीन पाइपलाइन जाकर पहुंच जाती हैं। अब दोस्तों ये तीनों ही सिस्टम अलग-अलग तरीके से इस एरिया का आग से बचाव करते हैं। अब मैं आपको एक-एक करके तीनों का काम समझाता हूँ।
तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं sprinkler system को। Sprinkler system से हमारी पाइपलाइन होती हुई उस एरिया में पहुंच जाती है जिस एरिया को हमें फायर से प्रोटेक्ट करना होता है। पूरे एरिया में स्प्रिंकलर की लाइन जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है और इसमें लगे होते हैं स्प्रिंकलर। स्प्रिंकलर दोस्तों एक ऐसा डिवाइस है जो पर्टिकुलर टेम्परेचर को सेंस करता है और उसे सेंस करने के बाद वाटर को आगे चलने का रास्ता देता है। या आप ये कह लीजिए कि जैसे ही इस एरिया में आग लगेगी और ये टेम्परेचर किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर जैसे 58 डिग्री या 68 डिग्री तक पहुंचेगा तो ये जो यहाँ पर जगह जगह पर ब्लैक कलर के स्प्रिंकलर लगे हुए हैं ये फूट जाएंगे, या कह लीजिए कि पानी के लिए अपना रास्ता खोल देंगे। उस रास्ते के खुलने की वजह से यहाँ से पानी की बरसात होने लगेगी। अब अगर इस स्पॉट पर आग लगती है तो सबसे पहले यहीं का टेम्परेचर बढ़ेगा और यहीं का स्प्रिंकलर फूटेगा और इस स्प्रिंकलर के फूटने से ये रास्ता यहाँ पर फ्री हो जाएगा और पानी यहाँ से गिरना शुरू हो जाएगा। जैसे ही इस पाइपलाइन में पानी का फ्लो होना शुरू होता है तो यहाँ पर प्रेशर डाउन होने की वजह से पंप ऑटोमेटिकली चल जाता है। दोस्तों दूसरा होता है हमारा water curtain system. Water curtain system से भी एक लाइन जुड़ते हुए हमारे उस एरिया में पहुंचती है जिस एरिया को हमें फायर से प्रोटेक्ट करना होता है। दोस्तों जैसा इसके नाम से ही पता लग रहा है कि ये वाटर का कर्टेन बनाता है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर लगे होते हैं कर्टेन, इनको क्या बोलते हैं, वाटर नोज़ल। ये नोज़ल लगे होते हैं जो आपको पिंक कलर में दिखाई दे रहे हैं। ये नोज़ल क्या करते हैं कि ये लाइन इस एरिया को इस एरिया से अलग करती है। अगर इस एरिया में कहीं पर आग लगी है तो वो आग इधर ना फैले, इसलिए ये हमारा कर्टेन सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और यहाँ पर पूरा एक वाटर का पर्दा या वाटर का कर्टेन बना देता है। जैसे ही ये कर्टेन बनता है तो इधर की आग इधर ट्रेवल नहीं कर पाती और हमारा ये पूरा एरिया बचा रह जाता है। इसी तरह हम अपने जो बेसमेंट होते हैं बिल्डिंग में उनको जोन में डिवाइड कर देते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि कर्टेन सिस्टम एक जोन की आग को दूसरे जोन की आग में ट्रेवल नहीं करने देता। दोस्तों इसके बाद होता है हमारा hydrant system. Same hydrant system से भी पाइपलाइन निकल के हमारी इस एरिया में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है और इस पर जगह जगह पर लगी होती हैं लैंडिंग वॉल और लैंडिंग वॉल के साथ लगे होते हैं होज पाइप। दोस्तों अगर हमारी इस एरिया में आग लग जाती है तो यहाँ पर सबसे पहले एक्टिवेट होगा sprinkler system. लेकिन कई बार आग इतनी ज़्यादा लग जाती है और इतनी ज़्यादा फैल जाती है कि वो sprinkler system से काबू में नहीं आती, तब हमारा यूज में आता है hydrant system. Hydrant system में जो लैंडिंग वॉल लगी होती हैं वो बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा पानी को निकालने के लिए काम आती हैं। तो जैसे ही हमारी यहाँ पर आग ज़्यादा बढ़ेगी तो यहाँ पर होज पाइप जोड़कर मैनुअली इस आग को बुझाया जाएगा। तो दोस्तों ये तो हो गई fire fighting की एक बेसिक एसएलडी। अब ये fire fighting के सिस्टम को हम डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे आपको एक एक कंपोनेंट के साथ कि ये water tank कैसे होता है, ये यहाँ पर कौन-कौन से हेडर बने होते हैं, प्लांट रूम में कौन-कौन से पंप लगे होते हैं, कैसे ऑपरेट होते हैं और वो डिस्ट्रीब्यूट कैसे होते हैं। अगर आप ये सब डिटेल जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब हम एक एक करके fire fighting से रिलेटेड सारी वीडियो इस चैनल पर लेकर आएंगे।